आज बनाइए देसी घी वाली आलू प्याज और पनीर की सब्ज़ी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप भी एक बार ज़रूर बनाकर देखें, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट भी डाले जाते हैं। एक बार आप भी बनाएँ। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने आलूओं को धोकर छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब एक बर्तन में देसी घी डालेंगे, घी को गर्म कर लेंगे। अब इसमें एक एक करके सारे आलूओं को डाल देंगे। सारे आलू को डाल दें। अब सारे आलूओं को फैला लेंगे घी में। आलूओं को हमें फ्राई करना है। जब एक साइड से अच्छे से फ्राई हो जाए तो आलू को पलट लें। एक एक करके सारे आलू को पलट लें। हमें इनको जब तक फ्राई करना है, जब तक कि इनमें गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। सारे आलू को हम ऐसे ही पलट लेंगे और अच्छे से इनको फ्राई कर लेंगे। आलू हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब इनको अलग से बर्तन में निकाल लेंगे। सारे आलू को निकाल लेंगे। अब इसी घी में हम डालेंगे प्याज। यहाँ मैंने प्याज मीडियम साइज़ की ली है, इनको भी हम तल लेंगे। इनको काटना नहीं है, इनको अच्छे से घी में मिक्स कर लें और अच्छे से फ्राई कर लें। बीच बीच में चलाते रहें। प्याज हमारी थोड़ी थोड़ी फ्राई हो चुकी हैं। अब हमारी प्याज अच्छे से फ्राई हो गई हैं। गैस कम कर देंगे और प्याज़ों को निकाल लेंगे। सारी प्याज निकाल कर रख लें। अब इसके बाद डालेंगे हम पनीर के टुकड़े। सारे पनीर के टुकड़े डाल दें। इनको भी घी में अच्छे से फ्राई कर लें। पनीर के टुकड़ों को भी अच्छे से फ्राई करना जब तक इनमें गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। पनीर हमारे अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। अब इनको भी निकाल लेंगे। यहाँ मैंने पानी गर्म करके रखा हुआ है, इसमें डाल देंगे सारे पनीर को, जिससे पनीर सॉफ्ट रहे हमारा। अब इसके बाद हम लेंगे ड्राई फ्रूट। मैंने यहाँ पे थोड़े से काजू और बादाम लिए हैं, इनको भी हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे।
काजू बादाम भी हमारे फ्राई हो चुके हैं, इनको हम अलग बर्तन में निकाल लेंगे। मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए लहसुन, अदरक, प्याज, इनको पेस्ट बना लेंगे। टमाटर को भी अलग पीस लेंगे। सूखे मसालों में लिया है मैंने इलायची, तेज़पत्ता और लौंग। लौंग और इलायची को मोटा मोटा कूट लेंगे। इनको मोटा मोटा कूट लें। अब घी में डालेंगे हम तेज़पत्ता है। उसके बाद डालेंगे बड़ी इलायची, लौंग। अब इसके बाद डालेंगे प्याज पिसी हुई, प्याज, लहसुन, अदरक का पेस्ट। इसको घी में डालकर अच्छे से भून लें। प्याज को अच्छे से भून लेंगे। प्याज हमारे अच्छे से भुन चुके हैं, इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। घी हमारा थोड़ा कम है, इसमें एक बड़ा चम्मच घी और डाल लेंगे। अब मसाले को अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच दही के। अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दही को मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे। दही को हमें अच्छे से भूनना है जब तक कि घी ना निकलने जाए। अब इसमें डाल देंगे किचन किंग मसाला दो बड़े चम्मच। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें डाल देंगे टमाटर पिसे हुए। टमाटर को भी मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे। मसाले को हमें जब तक अच्छे से भूनना है, जब तक कि हमारा मसाला घी ना छोड़ दे। यहाँ मैंने ढक्कन लगा दिया है कि मसाला छींटे लग रही थी मसाले की। मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है और मसाले ने अच्छे से घी छोड़ दिया है हमारा। अब इसमें डाल देंगे पानी ग्रेवी बनाने के लिए। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। नमक को भी अच्छे से मिक्स कर लें। ग्रेवी के उबलने के बाद इसमें डाल देंगे आलू प्याज। सारे आलू प्याज डाल दें।
उसके बाद डालेंगे ड्राई फ्रूट। ड्राई फ्रूट भी मिक्स कर दें। अब उसके बाद डाल देंगे पनीर। पानी में से निकाल कर सारे पनीर के टुकड़ों को डाल दें। अब इनको अच्छे से मिक्स कर लें। अब कुकर का ढक्कन लगा दें और एक सीटी आने तक पका लें। हमारी एक सीटी आ चुकी है। गैस बंद कर देंगे। कुकर की गैस निकाल दें। कुकर का ढक्कन खोलेंगे। सब्ज़ी हमारे अच्छे से बन चुकी है। अब सब्ज़ी में हम डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और डालेंगे कसूरी मेथी मसल कर दो बड़े चम्मच। अब सब्ज़ी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी आलू प्याज की सब्ज़ी बनकर तैयार है। वैसे इसको आलू प्याज की सब्ज़ी कहते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबा लें।